हेलो बच्चों अगर कॉंट्राक्ट करेगी तो उस कंडिशन में उसका मास तो होई रहेगा में यह आर रेडिस का है तो यह रेडिस का हो गया तो अगर आपन देखें यहां से इसका 2x5 मैं से बोलगों कि जो मुंट of inertia है के डाइम के पॉर्ट अगर मुंमेंट ऑफ इनेर्शय यहां कितना है यहां मुमेंट of इनेर्शय तो गया आई-पाई-पॉर अजग एसमेट लिए सेही मुंट-टा मंइट यहां अचरी जूखेंगा i1 upon i2 is equal to omega 2 upon omega 1 and we know the omega is also inversely proportional time of time period so it is t t1 upon t2 so i1 i2 कितना हो गया यह तो आई था यह बाई 4 हो गया so यह हो गया आपका t1 upon t2 so t1 upon t2 is nothing but that याने कि t2 is t1 by 4 or t1 कितना था इसका हमारा 24 hours होता है so 24 by 4 it is 6 hours is the correct answer so right answer of the question is A, all the best